हेलो दोस्तों, मैं मेघा चावला आपका Make Career Academy में स्वागत करती हूँ। आज 3 मई 2003 की current Affairs, हम जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आज की current Affairs से बनेंगे उन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो आप हमारे telegram Channel से को ज्वाइन करके इस वीडियो की पीडीएफ भी ले सकते हैं। telegram Channel का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ ले सकते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि वोडाफोन के सीईओ कौन बने हैं? तो वोडाफोन के सीईओ बने हैं मार्गरीटा डेला वेले। ठीक है, याद रखिएगा वोडाफोन के सीईओ कौन बने हैं? मार्गरीटा डेला वेले बने हैं। इन्होंने किसको रिप्लेस किया है? तो निक रीड को इन्होंने रिप्लेस किया है। तो वोडाफोन के कौन बने हैं? वोडाफोन ऐसे याद रख लेना, वोडाफोन क्या दिखाता है? मार्ग दिखाता है। तो वोडाफोन के सीईओ कौन हो गए? मार्गरीटा हो गए। इसके बाद है हमारा परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष यानी chairman of atomic energy commission कौन बने हैं? ए के मोहंती बने हैं। ठीक है, आप ऐसे याद रख सकते हैं, ए से एटॉमिक है और ए से ही ए के मोहंते हैं। ठीक है, कल के वीडियो में हमने पढ़ा था सिद्धांत मोहंते, तो सिद्धांत मोहंते एलआईसी के क्या बने थे? चेयरमैन बने थे। तो ये भी याद रखिएगा। अभी हमने दो चीज़ पढ़ी है, वोडाफोन के सीईओ, वोडाफोन क्या दिखाता है? मार्ग दिखाता है, तो मार्गरीटा डेला वेले बने हैं। परमाणु ऊर्जा के कौन बने हैं? तो ए के मोहंते इसके अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2023 का जीएसटी राजस्व संग्रह कितना रहा है? तो जो अप्रैल मंथ का जीएसटी राजस्व संग्रह है वो 1.87 लाख करोड़ रुपीस रहा है, जो अब तक का सबसे ज़्यादा राजस्व संग्रह है। तो याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि अप्रैल माह का कितना रहा है, तो 1.87 लाख करोड़ रुपीस रहा है, जो अभी तक का सबसे हाईएस्ट था। अगर हम बात करें जीएसटी की, तो जीएसटी की फुल फॉर्म है goods and service tax. GST कब लागू हुआ था? तो 1 जुलाई 2017 को लागू हुआ था। कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? तो 101 संविधान संशोधन हुआ था। जीएसटी जो है सबसे पहले कौन से राज्य पे लगा था? तो असम में लगा था। सबसे बाद किस राज्य पे लगा था? तो सबसे बाद जम्मू कश्मीर में लगा था। ठीक है, अगर बात की जाए कि विश्व में कौन सबसे पहले कौन से देश ने लगाया था, तो विश्व में फ्रांस ने लगाया था। हमारे भारत में जो जीएसटी मॉडल तैयार हुआ है वो कौन से देश के मॉडल से तैयार हुआ है? तो कनाडा के जीएसटी मॉडल से तैयार हुआ है। तो ये सारी बातें आप याद रखिएगा। इसके बाद है साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम किसने चलाया है? ठीक है, साइबर सिक्योरिटी के लिए जो कौशल कार्यक्रम है ये आईआईटी कानपुर ने चलाया है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अभी आईआईटी कानपुर जो है न्यूज़ में रहा था, उसमें जी ट्वेंटी यूथ कंसल्टेशन की जो मीटिंग हुई थी उसके लिए जो हेड बनाया गया था वो आईआईटी कानपुर को ही बनाया गया था।
ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन है आईएसएसएफ की जो अभी निशानेबाजी की जो वर्ल्ड कप हो रहा है, ISSF shotgun world cup जो हो रहा है, ठीक है, काहिरा में हो रहा है, इसमें भारतीय निशानेबाज जोड़ी ने क्या किया है, गोल्ड गोल्ड जीत लिया है, स्वर्ण पदक जीता है और ये भारत की तरफ से पहला पदक है जो इस इस कंपटीशन, इस वर्ल्ड कप में जीता गया है। आईएसएसएफ की फुल फॉर्म की बात की जाए तो इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन इसकी फुल फॉर्म होती है। 2023 का जो ISSF shotgun world cup है वो कहाँ हो रहा है, तो काहिरा में हो रहा है, मिस्र की राजधानी काहिरा है। इसमें भारतीय निशानेबाजी जो जोड़ी है महराज अहमद खान, महराज खान और गनेमत सेखो, इन्होंने क्या जीता है, गोल्ड जीत लिया है। तो याद रखिएगा किसने जीता है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन का जो शॉटगन वर्ल्ड कप चैंपियनशिप हो रहा है काहिरा में, इसमें अहमद खान, महराज अहमद खान और गनीमत सेखो ने गोल्ड जीत लिया है और भारत की तरफ से ये पहला पदक है। ठीक है, और इन्होंने हराया किसे है, तो इन्होंने मेक्सिको की गैब्रिला रेडिक्स और लुइस ओलिवियर्स को हराया है। तो याद रखिएगा कि इन्होंने मेक्सिको कंट्रीज कंट्री की दो प्लेयर्स को हराया है। आपके लिए इंपॉर्टेंट बनता है कि किसने जीता है आईएसएसएफ शॉटगन वर्ल्ड कप, तो महराज अहमद खान और गनीमत सेखो ने जीता है। कल की अगर बात की जाए तो कल हमने पढ़ा था एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप, जिसमें जिसमें भी डबल्स में डबल्स में गोल्ड जीता गया था, जो कि पहला पदक था, पहला स्वर्ण था, पहला गोल्ड था भारतीयों के लिए। वो किसने जीता था, तो वो जीता था सात्विक साईराज और शेट्टी ने जीता था। ठीक है, चिराग शेट्टी ने इसमें गोल्ड जीता था, जिन्होंने किसे हराया था, जिन्होंने मलेशिया के प्लेयर्स को हराया था। ठीक है, और सात्विक साईराज जो थे हमारे मध्य प्रदेश के थे, सॉरी हाँ आंध्र प्रदेश के थे, और चिराग शेट्टी हमारे मुंबई के थे। तो याद रखिएगा कि एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप में गोल्ड किसने जीता है, तो सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने जीता है। और भारतीय निशानेबाजी में किसने जीता है, तो अहमद खान ने जीता है और गनीमत सेखो ने गोल्ड जीता है। इसके बाद है हमारा थ्री डे हेरिटेज फेस्टिवल, यानी तीन दिवसीय तीन दिवस विरासत फेस्टिवल जो है कहाँ पर मनाया जा रहा है, तो गोवा में मनाया जा रहा है। ठीक है, अगर बात की जाए गोवा की, तो गोवा कब मुक्त हुआ था, गोवा जो था हमारा पुर्तगालियों के अधीन था। भारत ने 1961 में ऑपरेशन विजय के तहत गो, गोवा को भारतीय राज्य में मिलाया था। ठीक है, दमन और दीव को गोवा के साथ ही एक केंद्र शासित रूप के रूप केंद्र शासित प्रदेश के रूप में अपनाया गया था। बाद में जो गोवा था वो उन्नीस सौ सतासी में भारतीय एक संपूर्ण राज्य के रूप में भारत में मिला था। अगर बात की जाए गोवा की कैपिटल क्या है, तो गोवा की कैपिटल पणजी है। गोवा के जो सीएम है वो कौन है, प्रमोद सावंत है। और गोवा के जो गवर्नर है वो कौन से है, पी एस श्रीधरन पिल्लई करके इसके गोवा के गवर्नर है, ठीक है। अभी जो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेयर अवार्ड्स होते हैं वो भी कहाँ पर होते हैं? वो भी गोवा में ही होते हैं। तो इतनी बात याद रखिएगा कि तीन तीन दिवसीय विरासत फेस्टिवल जो है कहाँ पर मनाया जा रहा है? गोवा में मनाया जा रहा है। गोवा में ही हमारा लूसोफोन फेस्टिवल भी मनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा एक मई को कौन कौन से राज्यों का स्थापना दिवस होता है? तो एक मई को महाराष्ट्र का और गुजरात का स्थापना दिवस होता है। याद रखिएगा कि एक मई को महाराष्ट्र का और गुजरात का स्थापना दिवस होता है। एक मई को ही हमारा अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस यानी इंटरनेशनल डे, लेबर डे भी मनाया जाता है। अगर और दिवस की बात की जाए तो 22 मार्च को बिहार का स्थापना दिवस होता है, 30 मार्च को राजस्थान का होता है, एक अप्रैल को उड़ीसा का स्थापना दिवस होता है जिसे उत्कल दिवस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और 15 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश का स्थापना दिवस होता है। नेक्स्ट है हमारा देश का पहला केबल स्टेड रेल ब्रिज कहाँ पर बनकर तैयार हुआ है? तो देश का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज जो है कहाँ पर बनकर तैयार हुआ है? जम्मू कश्मीर में बनकर तैयार हुआ है। इस केबल स्टे रेल ब्रिज का नाम क्या रखा गया है? तो अंजी खंड इसका नाम रखा गया है। और ये कहाँ किसे किसे जोड़ता है? तो कटरा और रियासी, कटरा और रियासी को जोड़ने के लिए ये ब्रिज बनाया है। और कौन कौन से रेलवे नेटवर्क को जोड़ता है? तो कटरा और बनियाल खंड रेलवे नेटवर्क को जोड़ता है। इसकी लंबाई कितनी है? तो 725 मीटर लंबा ये ब्रिज बनकर तैयार हुआ है, ठीक है। याद रखिएगा ये अभी अभी ट्यूलिप गार्डन का जो उद्घाटन हुआ था वो भी कहाँ पर हुआ था? जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में ही हुआ था, ठीक है। अगर पहले खेलो इंडिया विंटर गेम्स की बात की जाए तो वो भी कहाँ पर हुए थे? जम्मू कश्मीर में ही हुए थे, ठीक है। जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में ही वो चीज़ खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो है हुए थे। तो याद रखिएगा कि देश का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज कहाँ पर बनकर तैयार हुआ है? तो जम्मू कश्मीर में बनकर तैयार हुआ है। नेक्स्ट है हमारा भारत आसियान पहला संयुक्त समुद्री अभ्यास जिसका नाम है ए I am ई दो हज़ार तीस का आयोजन कहाँ पर हो रहा है? तो जो हार्बर भाग है वो कहाँ पर हो रहा है? सिंगापुर में हो रहा है। और जो समुद्री भाग है वो कहाँ पर हो रहा है? दक्षिणी चीन सागर में इसका अभ्यास हो रहा है। दक्षिणी चीन सागर से अभी क्वेश्चन पूछा गया था कि नाइन नाइन डैश लाइन विवाद कौन से सागर से संबंधित है? तो दक्षिणी चीन सागर से ही संबंधित है। अगर बात की जाए कि सिंगापुर के साथ हमारी कौन कौन सी एक्सरसाइज होती है तो अग्नि वॉरियर जो है भारत और सिंगापुर के साथ होती है, ठीक है। और बोल्ड कुरुक्षेत्र भारत सिंगापुर के साथ होती है। अगर बात की जाए सूर्य किरण की तो भारत और नेपाल के साथ होती है, ठीक है। इसके बाद अगर युद्ध अभ्यास की बात की जाए तो भारत और यूएसए के साथ होता है, ठीक। और इसके बाद हमारा जो गरुड़ शक्ति है भारत इंडोनेशिया के साथ होता है, वरुण भारत और फ्रांस के साथ होता है। और काजिन भारत और कजाकिस्तान के साथ होता है। तो ये सारी हमारी एक्सरसाइज है। अगर हम बात करें कि आसियान, आसियान की जो फुल फॉर्म है वो है association of South East Asian nation, ठीक है। आसियान से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसकी स्थापना कब हुई, तो इसकी स्थापना 1967 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है जकार्ता इंडोनेशिया में है। इसमें जो मेंबर्स हैं वो पहले 10 मेंबर्स थे, अब 11 मेंबर्स हो गए हैं। इसका पूर्वी तिमोर वाला हिस्सा जिसको तिमोर लिस्ते के नाम से जाना जाता है वो इसका मेंबर बन गया है, ठीक है। और इंडिया इसका मेंबर नहीं है। और ये जो हमारा अभ्यास हो रहा है भारत आसियान पहला समुद्री संयुक्त समुद्री अभ्यास, इसमें भारत की तरफ से दो जो आईएनएस है वो भी भाग ले रहे हैं, आईएनएस सतपुड़ा और आईएनएस दिल्ली, ठीक है। अगर अभी ये से ये 11वां मेंबर बना है, ऐसे ही नाटो का 31वां मेंबर कौन बना है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है। इसके बाद है bridging the gender digital divide report. तो एक रिपोर्ट आई है bridging the gender digital divide report, जो किसने पब्लिश करी है, यूनिसेफ ने पब्लिश करी है। ये किसके लिए है, ये है कि मेल और फीमेल में कौन ज़्यादा डिजिटल डिवाइस का यूज़ करता है, उसी के लिए ये रिपोर्ट आई है, जिसमें जो है बॉयज़ जो है वो डिजिटल डिवाइस का यूज़ जो है ज़्यादा करते हैं, इंटरनेट एक्सेस का यूज़ भी ज़्यादा करते हैं। तो ये रिपोर्ट थी ये। और अगर बात की जाए यूनिसेफ ने इस रिपोर्ट को पब्लिश किया है, तो यूनिसेफ की बात की जाए तो यूनिसेफ की जो फुल फॉर्म है वो है United Nation Children's Fund. UNICEF में अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि यूनिसेफ में सी का मतलब क्या है, तो सी का मतलब होता है चिल्ड्रन, ठीक है। यूनिसेफ का जो इस्टेब्लिशमेंट था वो 1946 में हुआ था और हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। अभी हाल ही में यूनिसेफ के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए थे, जो कौन बनाए थे, आयुष्मान खुराना बनाए गए थे, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि स्वच्छ भारत अभियान के तहत अभी हैंड एम्बेसडर बनाए गए हैं, कौन बनाए गए हैं, तो सचिन तेंदुलकर बनाए गए हैं। वाईकॉम 18 के कौन बनाए गए हैं, तो एम एस धोनी बनाए गए हैं। पेप्सिको के कौन बनाए गए हैं, तो रणवीर सिंह बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये सारे अभी अभी ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि जियो सिनेमा के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं। इसके बाद अभी एक पुरस्कार मिला है लिपजिंग बुक पुरस्कार, ठीक है। लिपजिंग बुक पुरस्कार जो है लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाएगा, जाहिर सी बात है बुक पुरस्कार है तो लिटरेचर में दिया जाएगा। ये किसे मिला है, तो मारिया स्टेपोन स्टेपा नोवा को मिला है, ठीक है। मारिया स्टेपानोवा को मिला है। ये कहाँ की है, तो ये रूस की है। इनके नोवेल का नाम था गर्ल्स विदाउट क्लोथ्स, ठीक है। सेक्स सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर ये नोवेल है, तो ये याद रखिएगा कि लिपजिंग बुक पुरस्कार किसे दिया गया है, तो मारिया स्टेपानोवा को दिया गया है, जो कहाँ की है, रूस की है। नोवेल का नाम क्या है, गर्ल्स विदाउट क्लोथ्स है। मेरा आपसे क्वेश्चन है कि इसी के साथ रिवीजन पॉइंट हो जाएगा कि बुकर पुरस्कार में बुकर पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो बुकर पुरस्कार जिनको मिला था वो पहली थी अरुंधति रॉय, जिन्हें मिला था the God of Small Things के लिए। इस ऐसे ही रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो विनोबा भावे थे, जिन्होंने भूदान आंदोलन भी चलाया था। तो ये वाला क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लिया जाता है कि भूदान आंदोलन से संबंधित कौन है, तो विनोबा भावे हैं। या फिर डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाता है विनोबा भावे किससे संबंधित है, तो भूदान आंदोलन से संबंधित है। ये भी याद रखिएगा कि रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय थे। इसी के साथ एक होता है बुकर पुरस्कार और एक होता है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार पाने वाली कौन थी? तो गीतांजलि गीतांजलि श्री को मिला है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार रेत की समाधि के लिए। ठीक है, इसके बाद एक न्यूज़ है हमारी, एनटीपीसी और एनपीसीआई क्या कर रही है, संयुक्त रूप से परमाणु ऊर्जा संयंत्र का विकास करने के लिए उन्होंने समझौता किया है। कहाँ पर ये परमाणु ऊर्जा संयंत्र बनाने की बात की जा रही है? तो ये की जा रही है मध्य प्रदेश और राजस्थान में, मध्य प्रदेश के चुटका जिले में और राजस्थान के माही जिले में। ठीक है, अगर बात की जाए तो एनटीपीसी की, तो एनटीपीसी है हमारा नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, जिसमें जो क्या करता है मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन करने वाला कौन है, एनटीपीसी ही ये है। ठीक है, अगर बात की जाए एनपीसीआईएल की, तो एनपीसीआईएल की फुल फॉर्म है nuclear power corporation of India limited. अगर मेरे मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि भारत का पहला विद्युत परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर है, तो ये मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और ये था हमारा आज का current Affairs का सेशन। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए एंड कमेंट करके आंसर ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम लिंक से आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.